Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आप सबने petrol additives के बारे में जरूर से सुना होगा, क्योंकि कई बार जब हम अपने Bike, Car या Scooter को लेकर petrol पंप में petrol भराने जाते हैं तो वहां पे एक बंदा petrol additives लेकर आता है और हमसे ये कहता है कि अगर हम लोग उस एडिटिव को अपने फ्यूल टैंक में डाला लेंगे तो उससे हमारी गाड़ी का जो इंजन का Performance है, जो Power आउटपुट है, जो फ्यूल की Efficiency है, इकोनॉमी है, Mileage है, ये सब कुछ बेहतर हो जाएगा और इंजन क्लीन भी हो जाएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या सच में petrol additives डलाने से फायदा होता है, क्या हमें इन्हें डलाना चाहिए और अगर डलाना चाहिए तो कौन से टाइप के petrol additives को कब डलाना चाहिए, ये सब आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जो petrol additives है, जिसे हम लोग fuel supplement भी कहते हैं, बेसिकली ये केमिकल होता है जिसे फ्यूल टैंक में डाला जाता है और ये फ्यूल टैंक के अंदर petrol या फिर diesel के साथ मिक्स हो जाता है और अपने अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म करता है। लेकिन मैक्सिमम लोगों को ये पता ही नहीं होता है और ना तो जो petrol पंप वाला बंदा वो आपको बताता है और ना ही कभी अगर टेक्नीशियन आपको कहे कि petrol additives डला लो तो वो भी आपको ये बात नहीं बताता है कि जो petrol additives होता है वो अलग-अलग टाइप का होता है और हर एक टाइप के एडिटिव का अपना अलग-अलग काम होता है। ऐसा नहीं कि आप कोई भी एडिटिव डला लो और उससे आपका इंजन का Performance, Power आउटपुट सब कुछ बढ़ जाएगा, जो हमारा इंजन है वो क्लीन भी हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। देखिए, सबसे पहले जो कॉमन टाइप का जो petrol additives है वो है Engine cleaner petrol additives या फिर कई बार इसे फ्यूल सिस्टम क्लीनिंग एडिटिव भी कहा जाता है। अब देखिए, इस जो एडिटिव को बनाने वाली कंपनीज, उनका यह कहना है कि जब गाड़ी बहुत ज़्यादा चल जाती है तो उसके बाद इंजन के कंबशन चैम्बर के अंदर में, पिस्टन के ऊपर में या जो वाल्व्स हो गया वहां पे इन सब में कार्बन डिपॉजिट जमा हो जाता है, स्लज का फॉर्मेशन होता है, गंदगी जमा हो जाता है। तो कंपनी का कहना है कि जो हमारा Engine cleaner fuel additives है उससे ये सब कुछ क्लीन हो जाएगा। दूसरी बात, इससे यह भी कहा जाता है इसके बारे में कि ये जो हमारा फ्यूल सिस्टम है, जो फ्यूल लाइन है, उसमें जो भी गंदगी है उसे भी क्लीन कर देता है, जो कार्बोरेटर है उसे भी क्लीन कर देता है। ये सब कुछ काम करता है हमारा Engine cleaner fuel additives, इसके बारे में ऐसा कहा जाता है। क्या सच में ऐसा होता है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। दूसरी बात कर लेते हैं, जो अगला है वो है फ्यूल injector cleaner additive. और इस एडिटिव के बारे में यह कहा जाता है कि इसके वजह से जो फ्यूल इंजेक्टर के अंदर में गंदगी है तो वो क्लीन हो जाएगा, जब ये petrol के साथ मिक्स होगा तो वो उसे क्लीन कर देगा। और एक तीसरा बहुत ही फेमस है जो कि आपने भी सुना होगा, वो है octane booster additives. और इसके बारे में ये कहा जाता है कि इसके वजह से जो petrol का ऑक्टेन रेटिंग है वो बेहतर हो जाता है। उसके बाद वो जो petrol है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में बहुत ही बेहतर तरीके से जलेगा, कंबशन कंप्लीट होगा, क्लीन होगा, फ्यूल का वेस्टेज नहीं होगा, नॉकिंग वगैरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इस वजह से जो हमारा इंजन का Performance है वो बहुत ही बेहतर हो जाएगा। तो तीन टाइप के ही आपको मिलेंगे और तीनों के बारे में ये बातें कही जाती है। तो सबसे पहली बात तो जब आपको जो Fuel additives है वो डलाना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप किस वजह से डलाना चाहते हो, क्योंकि अगर आपके Bike में फ्यूल इंजेक्टर है ही नहीं और उसमें आप फ्यूल इंजेक्टर वाला एडिटिव डला लो तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। दूसरी बात, एक एडिटिव सारा काम नहीं करता है। तीसरी बात यह हो गई कि अगर आपकी गाड़ी नई है, अगर वो वारंटी में है और तीस हज़ार किलोमीटर से कम चली है तो आप किसी भी टाइप के एडिटिव को अपनी गाड़ी में नहीं डलाए। एक तो इससे आपकी वारंटी जा सकती है, दूसरी बात यह कि इससे बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होता अगर गाड़ी कम चली हुई होती है। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा जो Octane booster जो हमारा एडिटिव है उसे ही बेचा जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि कंपनीज का भी यही कहना होता है कि जो हाई सीसी की जो Bike है या जो Car है, जो टॉप एंड कार्स है, उनमें ही इन जो एडिटिव्स है Octane booster additive उससे फ़ायदा होता है। नॉर्मली जो हमारी 300-400 सीसी तक की जो Bike है उसमें फ़ायदा नहीं होता है और जो नॉर्मल सेगमेंट की कार्स होती है वहाँ पे भी इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। इसका अल्टरनेटिव ये है कि अगर आपको डलाना ही है तो आप हाई ऑक्टेन रेटिंग वाला जो petrol है उसे डला लो, जैसे कि xtra premium Power Speed उसे डला लो, वो ज़्यादा फायदेमंद है इन एडिटिव से। मैं आपको यहाँ पे एक और बात बताना चाहूँगा कि अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा पुरानी हो गई है तो आप वहाँ पे एक तो फ्यूल injector additive को डला सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी बात, जो फ्यूल सिस्टम क्लीनिंग वाला एडिटिव है आप उसे भी डला सकते हो। जस्ट आप ये मेक श्योर कर ले कि आप एक सही कंपनी का है एडिटिव डलाए और जिस भी कंपनी का आप एडिटिव डला रहे हैं तो उसका जो हमारा डब्बा वगैरह होता है, जो पाउच होता है, उसमें लिखा हुआ होता है कि कितने petrol में कितना एडिटिव डलाना है। तो आप इस बात का भी ख्याल रखें, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डाल दे या फिर बहुत कम भी मिक्स करे तो भी फायदा नहीं होने वाला है। ये सारे Fuel additives आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, बाइंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स, ये था Petrol Additives के ऊपर में एक डिटेल वीडियो। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगा और अगली बार अगर आप Petrol Additives डलाने की सोचो तो आप इन पॉइंट्स को जरूर कंसीडर करोगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.